गुड मॉर्निंग। आज का क्वेश्चन है one upon x minus one less than n equal to two. यहाँ पे लेस देन भी है, इक्वल टू का भी साइन लगा हुआ। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि inequalities हमारा क्या है, दो दो लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। आइए सॉल्व करते हैं। सबसे पहला जो स्टेप है हमारा x का कोएफिशिएंट पॉजिटिव होना चाहिए, वो है। सेकंड स्टेप में क्या करते हैं, सभी राइट हैंड टर्म को लेफ्ट हैंड साइड ट्रांसपोज कर देते हैं। तो one upon x minus one minus two less than equal to zero, ठीक है, उधर जीरो बचेगा, जीरो लिख दिया। एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे, one minus two x plus two upon x minus one less than equal to zero. Solve करें, three minus two x upon x minus one less than equal to zero. अब यहाँ पे देखा जाए एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, निगेटिव है, इसको हमें पॉजिटिव बनाना है। तो क्या करेंगे, दोनों तरफ माइनस साइन से मल्टीप्लाई करेंगे। Two x minus three upon x minus one greater than equal to zero, ये हो जाएगा कब, माइनस से मल्टीप्लाई करने पर। अब कहेंगे सर कैसे किए हैं, इसको समझा दीजिए एक बार, तो बेटा समझा देते हैं। हम माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे या तो न्यूमरेटर में दोनों न्यूमरेटर में एक साथ मल्टीप्लाई करते हैं, एल एच एस और आर एच एस के न्यूमरेटर में, या फिर दोनों के डिनोमिनेटर में एल एच एस और आर एच एस के डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई करेंगे साइन चेंज करने के लिए। तो हम ऐसा नहीं कि एक साथ दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे, तो ऐसा कभी गलती नहीं करेंगे, या तो न्यूमरेटर में करेंगे या डिनोमिनेटर में, तो दोनों तरफ करना है। अब ऐसे माइनस फाइव और माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं दोनों तरफ कट जाएगा, न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करें या डिनोमिनेटर में, दोनों तरफ कोई चेंजेस नहीं आएगा। तो आइए, तो हमने यहाँ पे क्या किया, न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई किया इधर और न्यूमरेटर में इस साइड, जीरो अपॉन वन होता है तो जीरो में माइनस वन का मल्टीप्लाई कर दिए तो जीरो ही हो गया, इधर साइन चेंज हो जाएगा। और जब माइनस साइन का मल्टीप्लाई करते हैं तो inequalities का साइंस क्या हो जाएगा, रिवर्स्ड हो जाता है, ये याद रखिएगा। अब सॉल्व करेंगे तो जो पहला condition x minus one never equal to zero implies that, या फिर can not equal to zero implies that x equal to one पे ये जीरो नहीं होगा, x equal to zero one पर ये हमारा अनडिफाइंड हो जाएगा। दूसरा कंडीशन क्या कह रहा है, two x minus three zero का इक्वालिटी का साइन लगा हुआ मतलब क्या जीरो हो सकता है, implies that x equal to three by two ये होगा। दो क्रिटिकल पॉइंट मिल गया, ये क्या है, क्रिटिकल पॉइंट्स, ठीक है।
अब इसको हम number line पर ड्रा करेंगे। ये कहीं पॉइंट वन हो गया, ये क्या हो गया? थ्री बाई टू, ये वन हो गया। तो हमारे पास रीजन मिला है प्लस इनफाइनाइट, माइनस इनफाइनाइट, ये और ये। तो तीन रीजन मिला है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक। एक्स इक्वल टू वन पे क्या है? नॉट डिफाइन है, इसलिए open interval. X equal to three by two पर क्या है? डिफाइंड है, इक्वलिटी का साइन लगा है मतलब डिफाइंड है। ये इक्वलिटी का साइन है मतलब इक्वल है, तो ये हमारा इक्वल टू जीरो हो सकता है किसी न किसी केस में, इसलिए इसको हम क्या करेंगे? डार्क सर्कल बना देंगे। ठीक है, ये डार्क सर्कल, ये ओपन सर्कल, मतलब ये पॉइंट इंक्लूड है। अब इंटरवल निकालेंगे, वन से लेकर इनफाइनाइट के बीच में जीरो कहीं आएगा, जीरो रख के चेक करेंगे, इसमें zero upon zero minus minus plus, region satisfy कर गया। वन और थ्री बाई टू के बीच में, वन और वन पॉइंट फाइव के बीच में हमारा क्या आएगा? वन पॉइंट फोर आएगा, या फिर वन पॉइंट वन ले लेते हैं। वन पॉइंट वन मतलब टू पॉइंट टू हो जाएगा, ये टू पॉइंट टू में माइनस थ्री घटाएंगे निगेटिव आएगा, वन पॉइंट वन में घटाएंगे पॉजिटिव, तो पॉजिटिव निगेटिव और पॉजिटिव ओवरऑल निगेटिव, तो ये कैंसिल हो गया। थ्री बाई टू से इनफाइनाइट, इसके बाद तुरंत टू आएगा, टू रख के चेक करेंगे, टू टू चार four minus three one, two minus one one, positive into positive मतलब ओवरऑल पॉजिटिव, ट्रू हो गया। तो जो हमारा एक्स बिलोंग करेगा वो हमारा माइनस इनफाइनाइट से वन के बीच में बिलोंग करेगा, बीच में ये छूटा हुआ है, ठीक है, इसको छोड़ देंगे, प्लस यूनियन ये। अब यहाँ पे ये ब्रैकेट लगेगा, याद रखिएगा, अब तक ओपन ब्रैकेट लगा था, लेकिन यहाँ पे inequalities का साइन में हमारा क्या इक्वल भी आ गया है, इसलिए ये ब्रैकेट लगेगा, क्योंकि ये हमारा थ्री बाई टू पे जीरो हो जा रहा है, तो थ्री बाई टू से इनफाइनाइट ये हमारा रीजन होगा, यही हमारा आंसर है। ठीक है।